हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप आज हम आपके साथ आलू से बने बहुती चटपटे और मज़ेदार से नास्ते की रेश्पी से यहर करेंगे आलू एक ऐसी सबजी है जो हम सब के घर में हमेशा हर समय होती है तो चलिए आज इसी से एक बहुती मज़ेदार सा नास्ता तो यहां पर तीन बड़े साइज के उबले हुए आलू हमने लिए है आलू को छील कर हमने फ्रिज में एक घंटे के लिए रख दिया ता जिससे यह पूरी तरह से ठंडे हो जाए और अगर आपके आलू छोटे हो तो आप चार आलू ले लिजेगा तो अब सबसे पहले इन दो हरी मिर्च बारी काटकर डाल देंगे साथ ही आदा इंच अधरका टुकड़ा है इसको ग्रेट करके डाल देते हैं आधी छोटी चमच काली मिर्च पाउडर एक छोटी चमच चिली फ्लैक्स और एक ही छोटी चमच यहां पर हमने सफेद वाला तेल डाल दिया है और आलू में अगर कोई पीस रह गया होगा ना तो बो भी अच्छे से मैस हो जाएगा तो यह देखिए आलू को अच्छे से हमने मैस कर लिया है अब इसमें आदा कप हम चावल का आटा डालेंगे तो एक साथ सारा आटा नहीं डालेंगे पहले आदा आटा डालेंगे और का बचा हुआ अटा बी इसमें हमने डाल दिया है और फिर से एक बाल आटे को आलू में अच्छे से मिक्स करेंगे और यहीं पर हम एक छोडी चमच इसमें नमक भी डाल देते हैं नमक आप श्वाथ के अनुसा डालेंगा और सभी को अच्छे से मिक्स करते हुए इसका हम तो अभी ये डो काफी ड्राइ लग रहा होगा नेकिन जैसे जैसे आप इसे मसलते हुए मिक्स करेंगे ये आसानी से लग जाएगा तो ये देखिए आलू और चावल के आटे का डो बनकर तयार हो गया और ये दिखिए ना जादा ये सकत है और ना जादा सौप्टी है अब कोड़ा सा चावल का आटा इसके ऊपर और डश्ट कर देंगे तो ये हमने क्यों किया अभी हम आपको आंगे बताएंगे तो ये देखिए सुखे आटे से इसे हमने कोट कर लिया है तो चलिए आप आंगे की तैयारी करते हैं तो यहां पर हमने एक लंच बॉक्स लिया है त यह आसानी से लंच बॉक्स से निकल जाएगा तो इसे हम लंच बॉक्स में सेट कर रहे हैं आप इसकी जगे बरफी वाली ट्रे या पर केक के टिन में भी इसे सैट कर सकते हैं इस पैचुला से ऊपर से इसे हम चिकना कर देंगे तो इसे आधा इंच की मोटाई पर हमने फैला तो यहां पर हमने मिक्सी का जाल लिया है और इसमें डालेंगे धनिया तो दनिया को पहले ही अच्छी से धुल कर हमने साप कर लिया था और डंडियों के साथ ही धनिया को हम मिक्सी के चार में डाल देंगे और साथ में एक हरी मिर्च भी तोड़ कर डाल देते हैं और दो एक चमच नीवो का रश डालेंगे और दो से तीन कलिया लैसुन की डाल देंगे लैसुन नहीं खाते हो तो आप स्किप कर दीजेगा और तीन से चार चमच पानी डालकर इसको हम पीस देंगे तो ये देखे हमारी चटपटी सी हरी धन्या की चटणी बनकर तैयार हो गई और कितना बड़ा कलर भी आया है तो एक बावल में इसको हम निकाल लेंगे और अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और मिक्स करेंगे तो इस चटणी को आप दो दिन के लिए फ्रिज में इस्टोर करके भी रख सकते हैं तो ये चटणी बनकर हमारी तैयार हो गई तो चलि कितनी आसानी से पीस हो रहे हैं चाको में ये बिल्कुल भी चिपक भी नहीं रहा है तो ये लीजिए इसके पीस हमने कर लिए हैं और अब एक पीस हम आपको निकाल कर भी रिखाते हैं तो ये लिखे कितनी आसानी से ये पीस निकल लए हैं ये देखिए तो आप इस तरह से इन पीसों को एयर टाइट डिबे में भर कर साथ से आठ दिन के लिए इस्टोर करके रख सकते हैं क्योंकि इसमें हमने लेस्वन प्यास नहीं डाला है यह बिल्कुल भी खराप नहीं होगे और जब आपको खाने हो तो आप इने फ्राई करके खा भी सकते हैं आप इने सेलो फ प्रोर में कोट करेंगे और एक्स्टा कॉन फ्लोर को हम जाड़ देंगे तो यह देखिए इसी तरह से सारे नास्ते के पीस को हम कॉन फ्रोर में कोट करके रखते जाएंगे इस तरह से जब हम नास्ता प्राई करेंगे ना तो यह बहुत ही ज्यादा क्रिपी बनेंगे तो तो यहां पर हमने सारा ही नास्ता डाल दिया है और जब एक साइट से हलका गोल्डन कलर आजाएगा तब इन्हें हम पलट देंगे और इसी तरह से उलट पलट करते हुए दोनों साइट से बढ़िया गोल्डन कलर आने तर हम प्राई कर लेंगे तो यह देखिए दो से तीन ब बढ़िया नास्ते पे कलर भी आ गया है पर इसे आप मीडियम फ्लैम पर ही फ्राई करेगा जिससे यह क्रिस्पी हो सके तो देखा आपने फ्रेंट घर पर रखे आलू से ही यह मजेदार सा हमारा नास्ता बनकर तैयार हो गया तो नास्ते पे बहुत बढ़िया कलर भी आ च निकाल लेते हैं और यह नास्ता बिल्कुल भी ओईली नहीं होता तो चलिए फटा फट से इस नास्ते को हम निकाल लेते हैं यह देखिए फ्रेंट्स देखने में यह जितना अच्छा लग रहा है ना खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी है तो यह लीजे नास्ता ब सुरिया आपने आवास तोड़ कर भी हम आपको दिखाते हैं उपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से उतना ही ज़्यादा यह सौप्ट है आप इसे व्रेकफास्ट में साम की चाय के साथ या घर पर कोई महमान आए ना तो फटा फट से आप इसे बना कर तयार कर सकते हैं बाहर से आपको इसके लिए कोई भी सामान नहीं लाना है तो कैसी लगी आपको आज की हमारी चटपटे मजेदार आलू से बने नास्ते की रेस्पी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा और यदि रेस्पी अच्छी लगे तो से लाइक और सेयर भी जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ऐसी ही नई रेस्पी के साथ नेस्ट वीडियो में हम आप से फिर मिलेंगे थेंक यू